नमस्कार, आज हम लोग इस वीडियो में Istra D Pfizerется के बारे में Briefly discuss करेंगे, तो चलिए आज की ये वीडियो विना किसी डिले के Start करती हैं सबसे पहले हम लोग discuss करती हैं कि ये गोलिया, किस चीज़ की गोलियां होती है इस इस्टोजन होर्मोन के चार परकार होते है उसमें से एक परकार इस्टाडायोल का होता है अब ये जो गोलियां ये इस्टाडायोल हॉर्मोन को replace करने का काम करती है मतलब कि अगर female body में इस्टाडायोल हॉर्मोन की कमी है तो उसके level को increase कर देती है अगर female body में इस्टाडायोल हॉर्मोन बनता ही नहीं है किसी वज़ा से तो ये उसके लेवल को इतना कर देती है जितना कि हम एक special time period पर चाहिए होता है अब इसमें से बात निकल कर आती है कि ये जो गोलियां ये क्यों prescribe करी आती हैं क्यों जरूरी होती है तो देखिए ये जो गोलियां है ये समानेता females को डोक्टर के द्वारा uterus की जो सबसे अंदर वाली परत होती है जिसको endometrium लेयर बोलते हैं उसकी thickness को मोटा करने के लिए use की जाती है मतलब की female body की जो बच्चेदानी है उसकी अंदर वाली परत जिसको endometrium परत बोलते हैं उसकी मोटाई को increase करने के लिए ये गोलिया प्रेस्क्राइब करी जाती है होता ये है कि जब females की मासिक चक्कर की bleeding स्टार्ट होती है तो उसको day 1 बोलते हैं और day 1 से ही istadiole hormone का level female body में धीरे धीरे increase होता है जैसे जैसे level increase होता है वैसे यूटरस की जो अंदर वाली layer है endometrium परत उसकी मोटाई धीरे धीरे increase होती है वो increase इसलिए होती है ताकि कुछ time के बाद जब evolution होता है मतलब कि जब अंदा फूरता है और इस time अगर female अपने male partner के साथ में relation बनाती है तो जो अंदा फूरता वो fertilize हो जाता है और ये fertilize अंदा uterus में जाकर मतलब कि बच्चे द किताब है कि एक अच्छे गरब धारन के लिए मतलब कि एक अच्छे implantation के लिए endometrium की मोटाई का एक अच्छी मात्रा में होना जरूरी होता है अगर ये मोटाई जादा नहीं होगी कम होगी तो implantation के failure होने के chances रहते हैं endometrium की जो ये परत है इसकी मोटाई 10 mm या उससे जाद का होना अच्छा माना जाता है कच्छे implantation के लिए दूसरी तरफ अगर अंडा जो है fertilize नहीं होता है तो ये अंडा uterus में ही जाता है और कुछ टाइम के बाद ये जो लाइन मोटी हुई थी यही लाइन तूट कर शरीर से बाहर निकल जाती है bleeding के रूप में जिसे हम समानेत का मासिक धरम की bleeding कहते हैं या फिर periods bleeding बोलते हैं सो बेसिकली ये जो गोलियां है ये डोक्टर के दवारा endometrium की lining को मोटा करने के लिए लिए लिखी जाती है इसके इलावा अगर गरब अवस्ता के दोरान किसी भी समय अगर bleeding स्टार्ट हो जाती है टाइम से पहले या फिर sporting हो दी है तो भी pregnancy को support करने के लिए ये गोलियां दूसरे hormones के साथ prescribe करी जाती हैं इसके इलावा अगर females की age 45 plus है और menopause के जो syno symptoms है वो ज़दा परेशान करती हैं जैसे vaginal dryness या फिर mood swing होता है कईयों को जो bond density है वो ज़दा उनकी low हो जाती है तो ऐसी condition में भी इन tablets का use होता है males में भी इन गोलियों को prescribe करा जाता है prostate cancer की condition में और भी कफी सारी condition होती है जहां पर इन tablets को लिखा जाता है बट समाने ता most of the cases इस tablet को conceive कराने के लिए और during pregnancy prescribe करा जाता है आगे हम लोग discuss करती है कि इसकी doses क्या रहती है तो समाने ता जो इसकी dose है वो आपकी condition पर depend करती है मतलब कि आप इन tablets को किन परपस के लिए use कर रहे हो इसकी जो maximum dose है वो 6 mg per day की होती है 24 hour में मतलब आप 6 mg यूज़ कर सकती हो एक गोली 2 mg की होती है मतलब कि दिन में 3 बार 24 hour में 3 बार आप इन tablets को ले सकते हो as usual अगर आपका case IVF, IUI का है evolution induction का है तो दिन में 2 बार ये tablets दी जाती है बट अगर आपको severe deficiency रहती है इस्टडायोल की तो दिन में 3 बार आप इन tablets को ले सकते हो अगर इससे ज़्यादा मातरा में इन tablets को लेते हो तो इन tablets के जो side artifacts हैं वो आपको ज़्यादा परेशान करते हैं आगे हम लोग discuss करते हैं कि ये गोलियां कैसे लेनी होती है और कितने time तक लेनी होती है तो समाने ता ये जो गोलियां ये पानी के साथ खाना खाने के बाद आपको लेनी होती है कितने दिनों तक लेनी होती है कब start करनी होती है तो देखिए ये भी आपकी condition पर depend करता है और किस purpose के लिए use कर रहे हो ये इस बात पर भी depend करता है जो IUI, IVF के cases होते हैं उसमें हमें जो endometrium की परत है वो काफी अच्छी चाहिए होती है उसकी जो ठिकने से वो अच्छी चाहिए होती है तो उसके लिए हम लोग day one से इन tablets को लेने के लिए बोलते हैं अगर evolution induction की बात करें तो evolution induction में क्लोमिफेंट, citrate या फिलेटरजोल हम लोग advise करते हैं patient को लेने के लिए जिसका course 5 दिन का होता है और उसके next day हम लोग इन tablets को 5 दिन तक लेने के लिए बोलते हैं कभी-कभी ऐसा भी होता है कि इन tablets को आपको पूरे period cycle तक लेने के लिए advice किया जाता है आगे हम लोग discuss करते हैं इन tablets के कौन-कौन से side effects होते हैं तो देखिए यह जो गोलियां यह hormones की गोलियां होती हैं और istadiole naturally जो है female body में पाया जाता है इस tablet के side effects को लेकर लोगों को बहुत doubt रहता है especially कि उनको weight gain होता है इन tablets को लेने से तो हाँ बेशक इन tablets को लेने से weight gain होता है बट हम लोग जो आगे hormonal sport करने के लिए medicine देते हैं उनसे आपका जो weight gain हुआ था वो reduce भी हो जाता है ठीक है तो weight gain होना normal है breast pain, breast tenderness, vaginal discharge होना, abdomen pain होन पेट में gas का होना, nausea, vomiting, mood swing, headache ये इन tablets के कुछ side effects हैं जो कि time के साथ अपने आप खतम हो जाते हैं जब आप इन tablets का course complete कर लेते हो आगे हम लोग इन tablets के regarding पूछे जाने वाले कुछ common questions के बारे में discuss करते हैं तो जो first question है वो ये कि क्या in tablets से weight gain होता है तो हाँ इन tablets को use करने से weight million होता है, number two कि इन tablets को लेने से क्या evolution पर impact पड़ता है तो ऐसा बिलकुल नहीं है, इन tablets को लेने से आपको evolution हो जाता है और जो doctor आपको इन tablets को लेने के लिए advise कर रहे हैं वो monitor भी करते हैं कि आपको proper day पर evolution होगा कि नहीं होगा जिसके लिए follicular monitoring होती है फिर ultra sound होता है उसमें आपकी endometrium lining को भी लगातार monitor किया जाता है और evolution किस दिन होगा किस दिन आपको relation मनाना है वो भी आपके doctor आपको advise कर देती हैं अगला जो question है वो है कि ये गोलियां क्या contraceptive pills का काम करती है तो ऐसा बिलकुल नहीं है हाला कि अगर आप इन tablets के साथ में dynogesk tablets का use करते हो तो य जो गोलियां ये as a birth control pill का काम करती है आगे हम लोग discuss करते हैं कि क्या इन tablets को लेना pregnancy में safe होता है तो बेशक इन tablets को लेना pregnancy में safe होता है but 37 weeks of pregnancy तक आप इन tablets को बेजिजग किसी भी time पर use कर सकते हो तो आज की वीडियो में बस इतना ही आशा करता हूं वीडियो में दी गई जा झाल झाल झाल